आज के इस वीडियो में मैं Jio, Airtel, BSNL इन तीनों कंपनी की तरफ से आए हुए बड़े खुशखबरी के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आपके पास Jio एंड BSNL ये दो कंपनी का सिम है तो आप बहुत ही प्राउड फील करने वाले हैं, और अगर आपके पास Airtel कंपनी का सिम है तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। तो क्या कुछ फायदा आपको होगा, कैसे आप प्राउड फील करेंगे, वो जानने के लिए आज के इस छोटे से वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि हर इवनिंग के 8 बजे यहाँ पे आप लोगों को Technology रिलेटेड और टेलीकॉम रिलेटेड videos मिल जाएगा। सो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं Jio की तरफ से आए हुए खुशखबरी के बारे में। जैसे कि आप सभी को पता होगा, मैंने भी एक वीडियो में बताया है कि Jio अपना 5G दिवाली के टाइम पे लॉन्च करने वाला है, और Jio अपना जो 5G लॉन्च करेगा वो स्टैंड अलोन मोड पे लॉन्च करेगा। अभी ये स्टैंड अलोन मोड क्या है, नॉन स्टैंड अलोन मोड क्या है, स्टैंड अलोन मोड से 5G का क्या कनेक्शन है, इससे हम लोगों को क्या फायदा होने वाला है, वो सब कुछ अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो इस चैनल को SCRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। इसके बारे में मैं कल या परसों एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो अभी बात कर लेते हैं कि स्टैंड अलोन मोड पे अगर jio 5G लॉन्च करेगा तो इससे प्राउड फील करने की क्या बात है। देखिए दोस्तों, पूरे वर्ल्ड पे अभी ऐसे 5 कंट्री है जहां पर पूरे की पूरी स्टैंड अलोन मोड पे 5G चलता है। वो है China, United State, United Kingdom, Germany and South Korea. अभी Jio अगर 5G स्टैंड अलोन मोड पे लॉन्च कर देगा तो India 6 लार्जेस्ट कंट्री बन जाएगा स्टैंड अलोन मोड पे 5G यूज करने वाला। तो ये बहुत प्राउड फील करने की बात है। अगर आप इंडियन हो तो आपको बहुत फायदा होगा, बहुत आप प्राउड फील करने वाले हैं। दूसरा जो न्यूज़ है ये BSNL की तरफ से है। दो, दो हफ्ते पहले, दो या तीन हफ्ते पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने बताया था कि BSNL एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है, जहां पर BSNL ऐसे ऐसे एरियाज को आइडेंटिफाई कर रहा है, ऐसे रूरल एरियाज पे जहां पर बहुत ही कम संख्यक लोग मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, ठीक है। वहां पर कोई भी प्राइवेट कंपनीज अपना तो टावर्स वगैरह इंस्टॉल तो नहीं करेगा, Jio ही, मतलब Jio नहीं सॉरी BSNL ही करेगा, ठीक है। जैसे कि गिर सोमनाथ का जो जंगल है, जो कि टाइगर्स, बड़े बड़े टाइगर्स के लिए बहुत फेमस है, वहाँ के बहुत सारे आदिवासी लोग हैं जो कि अभी आहिस्ता आहिस्ता फ़ोन्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं। वहाँ पे मतलब 10,000 लोगों में सिर्फ 100 लोग फ़ोन यूज़ करते हैं, तो 100 लोगों के लिए कोई भी प्राइवेट कंपनी वहाँ पे टावर्स इंस्टॉल नहीं करेगा, लेकिन BSNL करेगा। उसका प्रोजेक्ट का जो काम है वो स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। हाँ, 2 हफ्ते 3 हफ्ते पहले इस प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया था कि हाँ स्टार्ट होगा, लेकिन अभी काम स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। आइडेंटिफाई सब कुछ हो चुका है, काम भी स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आप सोच सकते हैं कि अगर आप उस जगह पे रहते हैं तो आपका बेटा या आपके बेटी या आपका भाई बहन कोई अगर बाहर के जगह में, बड़े सिटी में, बड़े जगह में पढ़ने के लिए गया है या काम करने के लिए गया है, तो आपको फ़ोन तो करना ही पड़ेगा, लेकिन वहाँ पे कोई भी नेटवर्क नहीं है।
तो आपको कितना बड़ा यहाँ पे दुविधा का मतलब दुविधा आपको हो सकता है, आप समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पर इसलिए मुझे BSNL को इतना ज़्यादा पसंद है क्योंकि BSNL वहाँ पे टावर्स इंस्टॉलेशन का काम कर रहे हैं। जो लोग फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उन लोग नेटवर्क तो आपको BSNL ही दे सकता है ना। तो ये काम जो है स्टार्ट हो चुका है, मुझे इसके लिए बहुत प्राउड फील हो रहा है BSNL की तरफ से। और तीसरा जो फ़ायदा है वो है, बड़ी खबर है, वो Airtel की तरफ से है। अगर आपके पास Airtel सिम है तो आपको Airtel का जो थैंक्स ऐप है वहाँ पे आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करते ही आपको पाँच जी बी डेटा मिल जाएगा कूपन की तरह, one G B, one G B, one G B, one G B करके। और अगर आप Airtel का नया सिम खरीदते हो तो नया सिम खरीदने के बाद आपको Airtel थैंक्स ऐप को इंस्टॉल करना है और वहाँ पे रजिस्टर करना है। कूपन की तरह आपको एक जी बी, एक जी बी करके आपको पाँच जी बी डेटा यहाँ पे फ्री में मिलेगा, टोटली फ्री, कोई पैसा नहीं लगेगा। तो ये तीन खबर आपको कैसा लगा, कौन सा आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, उस कंपनी का नाम नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। तो ये वीडियो अगर पसंद आए ऑब्वियसली लाइक करना, और अगर अभी तक मेरे चैनल को SCBRIBE नहीं किया तो SCBRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि हर इवनिंग के आठ बजे आप लोगों को Technology रिलेटेड और टेलीकॉम रिलेटेड वीडियोस मिल जाएगा। अगर आप Technology बारे में या टेलीकॉम रिलेटेड वीडियोस नहीं जानते हो तो अब आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा बाकी लोगों से पीछे तो पड़, ज़रूर पड़ जाओगे, है ना। तो चलिए यही एक बोलना था। अगर वीडियो को पसंद आए तो लाइक करने और SCBRIBE कर देने। चलिए आज के लिए इतना ही, good bye and take care.